Hind everyone, I welcome you all to Awakening Classes. Specialization की क्लासेस हमने स्टार्ट करी थी। अपने लास्ट लेक्चर में हमने एक स्कीम कवर करी थी, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। आज के इस लेक्चर में हम SAG scheme को कवर करेंगे, आपके सिलेबस में मेंशन है, और इसके साथ थ्योरी के भी चैप्टर चल रहे हैं, जैसे यूनिट फर्स्ट भी हम कर रहे हैं जिसमें ऑलरेडी हमने सोसाइटी, कम्युनिटी और एसोसिएशन को कवर कर लिया। प्लेलिस्ट बनी हुई, आप उसमें जाके देख सकते हैं। तो आज हम scheme for adolescent girl that is SAG scheme को इन डेप्थ जो है वो कवर करेंगे। एक पेन नोटबुक लेके बैठना, PDF तो हम शेयर करेंगे, उसके साथ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप साथ साथ अपनी नोटबुक में एक नोट्स बना लो ताकि एग्जाम से पहले आप उसको रिवाइज कर सको। तो देखो SAG scheme, पहले इसका नाम समझो, स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल, मतलब ये स्कीम किसके लिए? एडोलसेंट गर्ल के लिए। पहली बात, एडोलसेंट होता क्या है? आपने 9th 10th में बायो में ये चैप्टर जरूर पढ़ा होगा एडोलसेंस वाला, reaching the age of adolescence, ऐसा करके ना बायो में एक यूनिट था reaching the age of adolescence. देखो एडोलसेंस को एज को हम बोलते हैं प्यूबर्टी वाली एज, ऐसे बोलते हैं ना प्यूबर्टी एज, या टीन एज बोलते थे। क्या बोलते थे? टीन एज, जब हमारी बॉडी में चेंजिंग होते हैं बेसिकली हार्मोन्स की वजह से, ठीक है। जैसे बोलते हैं टीन एज इसलिए बोलते हैं 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, मतलब ये एज, मतलब 12 से लेकर 19 तक की एज को हम बोलते हैं एज ऑफ एडोलसेंट, ठीक है। एज सच कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है, बट 11, 12 की एज से स्टार्ट हो जाती है और 19 तक की एज के लिए इस एज को बोलते हैं एज ऑफ एडोलसेंट या प्यूबर्टी वाली एज, ठीक है। अब यहाँ पर ये स्कीम किसके लिए? एडोलसेंट गर्ल के लिए, मतलब वो लड़कियां जो एडोलसेंट की एज में पहुंच चुकी हैं या पहुंच रही हैं, उनको यहाँ पर कुछ एडवाइस दी जाएगी, कुछ न्यूट्रिशन प्रोवाइड की जाएगी, जो हम ऑब्जेक्टिव्स में कवर करेंगे। बट आपने यहाँ पर याद रखना कि ये स्कीम सिर्फ एडोलसेंट गर्ल के लिए, और ये स्कीम 13 से 19 तक की एज के लिए नहीं है। ये स्कीम में सिर्फ किन लड़कियों को टारगेट किया जा रहा है? जिनकी एज 11 से 14 ईयर है। याद रखना 11 से 14 ईयर्स की जो गर्ल्स हैं उनको टारगेट किया जा रहा है, मतलब उनको इस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। I hope this is clear to you. Adolescent scheme, पहले सबसे पहले स्कीम का मीनिंग आपको पता होना चाहिए। दूसरा पॉइंट आपने याद रखना, जैसे हमने कल प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना पढ़ी थी, हमने देखा था वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, तो ये स्कीम भी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम वो स्कीम्स होती हैं जिनमें सेंट्रल गवर्नमेंट का भी कुछ शेयर होता है और स्टेट गवर्नमेंट का भी शेयर होता है। वहां पर हमने देखा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट 60% देती है और स्टेट गवर्नमेंट 40% देती है। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट कितना देती है? सेंट्रल गवर्नमेंट 50% देती है और स्टेट गवर्नमेंट भी कितना देती है? 50%। मैंने वहां पर पढ़ाया था कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट कितना देती है? 90%, और हिमालयन स्टेट के लिए और स्टेट गवर्नमेंट कितना देती है? 10%। बट फॉर ऑल यूटीज पूरा का पूरा 100% कौन देता है? सेंट्रल गवर्नमेंट देता है। तो ये चीज आपने याद रखी। तो अगर जम्मू कश्मीर की बात करें तो सारा पैसा कौन देता है? सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। I hope this is clear to you, इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब ये स्कीम इंट्रोड्यूस कब हुई? 2010 में ये स्कीम इंट्रोड्यूस हुई थी और इसकी इंप्लीमेंटेशन स्टार्ट, रोल आउट मतलब इंप्लीमेंटेशन कब स्टार्ट हुई? 2011 में स्टार्ट हुई। टारगेट एज ग्रुप हमने कवर कर दिया 11 से 14 साल के बीच। अब इस स्कीम, अगर कोई स्कीम है तो कोई मिनिस्ट्री है जो इसके साथ इन्वॉल्व होगी, इसको इंप्लीमेंट कर रही होगी, तो कौन इंप्लीमेंट करता है? Ministry of women and child development, ठीक है। हमने मातृ वंदना योजना में देखा था, उसमें भी ministry of women and child development थी, ठीक है।
अगर आपको पूछा जाए who is the current minister of ministry of women and child development, तो स्मृति ईरानी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो मिनिस्टर भी आप याद कर सकते हो, क्योंकि जो आपका ये सोशलाइजेशन वाला पोर्शन है ना, इसमें जितनी भी स्कीम्स हैं वो मैक्सिमम स्कीम प्रधान ये वाली minister of women and child development he deal करेगी, तो उनके मिनिस्टर भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो ये जो स्कीम है, मिनिस्ट्री तो हमने देख ली, ministry of women and child development, for example ministry of एक फाइनेंस है, उसके अंदर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं जो सब चीज़ों के साथ डील करते हैं। तो वही यहाँ पर कह रहा है कि अब ये जो ministry of women and child development है, ये जो स्कीम है एडोलसेंट गर्ल के लिए, इसको किसके थ्रू इंप्लीमेंट करवाता है? तो इंप्लीमेंट करवाते हैं हम थ्रू आंगनवाड़ी सेंटर्स, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हमारे आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं उनके थ्रू, ठीक है। और कौन सी स्कीम के अंदर? Under integrated child development scheme. तो basically integrated child development scheme के लिए याद रखो ये एक बहुत बड़ा फ्लैगशिप प्रोग्राम है। इसके अंदर डिफरेंट स्कीम्स जो है वो चाइल्ड को, प्रेग्नेंट वुमन को, लैक्टेटिंग वुमन को दी जाती है, डिफरेंट स्कीम्स के थ्रू बेनिफिट दिया जाए। उसमें से ये जो स्कीम है स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल, वो भी इसके अंडर ही इंप्लीमेंट हो रही है ICDS के अंदर। और आंगनवाड़ी सेंटर्स क्या है उनको हमने ऑलरेडी आने वाले लेक्चर्स में कवर करना है, क्योंकि आपके सिलेबस में ये मेंशन है, तो मैं वहां पर अच्छे से पढ़ा दूंगा। अभी सिर्फ आपने याद रखना है कि इंप्लीमेंट होते हैं through existing anganwadi centres under the integrated child development scheme ICDS, इसकी फुल फॉर्म भी याद कर लेना, ठीक है। अब देखो ये जो स्कीम है ना, जो हमारी स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल है, ये कोई एज सच एक ही बार पूरे इंडिया में नहीं चल गई थी, इसको फेस्ड मैनर में किया गया था। फेस्ड मैनर में मतलब पहले कुछ डिस्ट्रिक्ट में इसको चलाया गया, then district बढ़ाएगी। तो सबसे पहले जब ये लॉन्च हुई तो इसको फर्स्ट फेज में कुछ डिस्ट्रिक्ट में इसको लगाया गया, मतलब 205। सबसे पहले इसको कितनी डिस्ट्रिक्ट में किया गया? सबसे पहले इसको 205 डिस्ट्रिक्ट में लगाया गया, ठीक है। उसके बाद इसको एक्सपैंड किया गया, पहले 205 डिस्ट्रिक्ट में हुई, उसके बाद इसकी एक्सपेंशन हुई और 303 डिस्ट्रिक्ट में 2017-18 में पहुंची, और बाद में जो रिमेनिंग डिस्ट्रिक्ट बच गई थी उनको 2018-19 में कवर कर लिया। मतलब फेस्ट मैनर में हुआ, पहले 205 डिस्ट्रिक्ट में, फिर 303 डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचे हम, और धीरे धीरे हमने बाकी डिस्ट्रिक्ट को भी कवर कर दिया। और अगर हम एट प्रेजेंट स्टेटस देखें तो जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है कंट्री की वो सारी कवर होती है under scheme for adolescent girl के अंडर, ठीक है। और आपको मैं क्वेश्चन देता हूँ कि at present how many district are there in India, India में कितनी डिस्ट्रिक्ट हैं, और मुझे ये भी बताना है कि सेंसस 2011 के मुताबिक भी कितनी थी। सेंसस का सिलेबस में क्वेश्चन भी है, I think इस सिलेबस में मेंशन है नहीं है, मुझे क्लियर नहीं है, बट jkssb पूछती रहती है सेंसस का। सेंसस 2011 में कितनी डिस्ट्रिक्ट थी इंडिया में और एट प्रेजेंट कितनी डिस्ट्रिक्ट है इंडिया में, ये दोनों क्वेश्चन आपने कमेंट सेक्शन में बताने हैं। तो एट प्रेजेंट सभी डिस्ट्रिक्ट जो है वो कवर है अंडर SAG में। देखो एग्जामिनर कुछ भी लिख सकता है कि 300 डिस्ट्रिक्ट कवर है, 200 डिस्ट्रिक्ट कवर है, बट ऐसा नहीं है। एट प्रेजेंट सभी के सभी डिस्ट्रिक्ट कवर है। और जब ये स्कीम स्टार्ट हुई थी तो फेस्ट मैनर में हुई थी, पहले 205 then 303 then इसी तरह से सभी को बढ़ाते गए हम, ठीक है।
I hope this is clear to you. अब देखते हैं बैकग्राउंड। बैकग्राउंड मतलब ये स्कीम कैसे स्टार्ट हुई, इसकी बैकग्राउंड समझते हैं। देखो पहले इस स्कीम का नाम था Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girl, ठीक है। पहले इसका नाम था RGSEAG, या इसको सबला भी कहते थे, ये दोनों इसी स्कीम के नाम है। जिस स्कीम का आज नाम है स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल, जिसको SAG scheme कहते हैं, इसका पहले नाम क्या था? Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girl. मतलब हम जो एडोलसेंट गर्ल हैं उनको एम्पावर कर रहे हैं। किस किस वे में एम्पावर करेंगे अभी मैं ऑब्जेक्टिव्स में समझाऊंगा आपको, ठीक है। उनको हम एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे सैनिटेशन के लिए, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेंगे, उनको आयरन रिलेटेड न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेंगे, तो ये सारा हम कवर करेंगे। तो बेसिकली इस स्कीम को, SAG scheme को पहले क्या बोलते थे? Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girl, RGSEAG या सबला स्कीम, ठीक है। This scheme replace the nutrition programme for adolescent girl and Kishori Shakti Yojana. देखो हुआ क्या, पहले दो स्कीम से चलती थी। एक स्कीम का नाम था nutrition programme for adolescent girl, ठीक है, मतलब एडोलसेंट गर्ल के लिए न्यूट्रिशन प्रोग्राम, मतलब उनको न्यूट्रिशन वगैरह प्रोवाइड करना, ये एक स्कीम चलती थी। दूसरी थी किशोरी शक्ति योजना, जिसमें लड़कियों को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती थी डिफरेंट चीज़ों के बारे में। तो इन स्कीम्स को क्लब करके SAG को बनाया गया, ठीक है, स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल। तो ये SAG को रिप्लेस, SAG ने इन दोनों स्कीम्स को रिप्लेस किया है, nutrition programme for adolescent girl और किशोरी शक्ति योजना। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि SAG scheme ने किन स्कीम्स को रिप्लेस करा, तो ऑप्शन में अगर ये दो ऑप्शन हुए 1 और 2 में, तो इसका आंसर हो जाएगा 1 एंड 2, ठीक है। ये याद रखना, इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो इसका पहले नाम क्या था? Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girl या सबला, और इस स्कीम ने रिप्लेस करा है nutrition programme for adolescent girl और किशोरी शक्ति योजना को, ठीक है। बार बार मैं चीजें रिपीट इसलिए करवाता हूं ताकि आपके दिमाग में फिक्स हो जाए। नेक्स्ट, अब देखो मार्च 2021 में इस स्कीम को इंक्लूड कर गया है, किसमें इंक्लूड किया है? मिशन पोषण 2.0। देखो पोषण अभियान पोषण 2.0 आया, तो पोषण 2.0 में इसको जो है सबमर्ज कर दिया गया, इस स्कीम को इंक्लूड किया गया है पोषण 2.0 में। अब पोषण 2.0 है क्या, आपके सिलेबस में मेंशन है पोषण अभियान, तो जब वो हम स्कीम कवर करेंगे तो मैं साथ साथ पोषण 2.0 भी समझाऊंगा कि अभी रिसेंट पोषण में क्या क्या डेवलपमेंट है, ठीक है। अब देखो SAG के ऑब्जेक्टिव, ये जो हमारी स्कीम है एडोलसेंट गर्ल की, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, मेन इसका काम क्या है, ठीक, क्या काम है? To enable the adolescent girl for self development and empowerment. पहली बात, हम यहाँ पर एडोलसेंट गर्ल की हेल्प करेंगे ताकि वो सेल्फ डेवलप हो पाए, खुद को डेवलप कर पाए और एम्पावर कर पाए हम उनको, ठीक है। एम्पावर कैसे करेंगे? हम उनको एडवाइस करेंगे, हम उनको फॉर्मल एजुकेशन सेक्टर में लाएंगे ताकि वो पढ़ेंगे तो एम्पावर करेंगे खुद को, और उनकी सेल्फ डेवलपमेंट के लिए हम उनको अवेयरनेस प्रोवाइड करेंगे, for example hygiene related awareness, then हम उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेंगे। ये सारी चीज़ें उनकी सेल्फ डेवलपमेंट है, एम्पावरमेंट। देखो यहाँ पर कोई पैसे नहीं दिए जा रहे हैं, याद रखना, कोई ऐसे पैसे नहीं दिए जा रहे हैं जैसे पहले दिए जा रहे थे। यहाँ पर बेसिकली उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड की जा रही है, अवेयरनेस दी जा रही है, इस तरह से काम किया जा रहा है।
ठीक है। इंप्रूव करना है हमें उनकी न्यूट्रिशन को and health status of adolescent girl. तो दो चीज़ों पे यहाँ पर फोकस है, ध्यान रखना। एक तो न्यूट्रिशन, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करनी है हमें, ठीक है, क्योंकि आपको पता है जो एडोलसेंट एज होती है वही एज होती है ग्रोथ की, वहां पर प्रॉपर न्यूट्रिशन हमारी बॉडी को मिलना is very important. तो न्यूट्रिशन पे फोकस किया जा रहा है ताकि न्यूट्रिशन प्रोवाइड और उनका health status adolescent girl का इंप्रूव करना। आपको पता है जो एडोलसेंट गर्ल होती है मेंस्ट्रुएशन का प्रोसेस भी तभी स्टार्ट होता है, उसमें पर्सनल हाइजीन को मेंटेन करना is very important for their health, तो इसका भी ध्यान इस स्कीम में रखा गया है, ठीक है। प्रमोट अवेयरनेस बढ़ानी है हेल्थ की, न्यूट्रिशन की और हाइजीन की, ऑलरेडी ये पॉइंट मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। Next, aims at support out of school adolescent girl to successfully transition back to formal schooling और ब्रिज लर्निंग स्किल ट्रेनिंग। इतनी इंग्लिश में नहीं जाना, सिंपल समझो। देखो कि जो अगर कोई लड़कियां हैं एडोलसेंट एज में और वो स्कूल को छोड़ चुकी हैं तो उनको बैक ट्रांजिशन करना उनकी फॉर्मल स्कूलिंग में, मतलब उनको स्कूल में वापस लाना, उनको ये मोटिवेट करना कि आप स्कूल में आओ पढ़ो, इसके लिए भी ये स्कीम जो है वो काम करती है, ठीक है। और उनकी होम बेस्ड स्किल्स और लाइफ स्किल्स को इंप्रूव करना, ठीक है, उनकी होम बेस्ड स्किल्स को और लाइफ की जो उनकी अंडर स्किल्स हैं उनको अपग्रेड करना ताकि वो सक्सेसफुली अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएँ, ये भी काम है। और घर में जो स्टीरियोटाइप्स हैं, ठीक है, घर में जो स्टीरियोटाइप्स होते हैं लड़कियों को लेकर उसको खत्म करना, बॉयज़ और गर्ल्स को इक्वल प्लेटफॉर्म पे लाना, इस सारे चीज़ों के रिलेटेड अवेयरनेस जो है वो दी जाती है अंडर SAG scheme, ठीक है। I hope objectives आपको क्लियर हुए होंगे। Next, provide information guidance about existing public services. तो लड़कियों को गाइड करना कि कौन कौन सी पब्लिक सर्विसेज हैं, जैसे PHCs हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, वहां पर जाके इलाज करवाया जा सकता है, रूरल हॉस्पिटल्स हैं, कॉमन हेल्थ सेंटर्स हैं, पोस्ट ऑफिस हैं, बैंक, पुलिस स्टेशन, तो उनके बारे में गाइडेंस प्रोवाइड करना कि अगर कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम होती है you can visit such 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 places जो पब्लिक सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब देखो SAG scheme में क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड होती हैं। देखो मैं आपको पहले ही बोला कि यहाँ पर ना जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड होती है बेनिफिशियरीज को वो दो फॉर्म में होती है, ठीक है। जो भी न्यूट्रिशन प्रोवाइड होती है वो दो फॉर्म में होती है जो उनको हेल्प मिलती है। एक तो है न्यूट्रिशन प्रोविजन, एक तो न्यूट्रिशन का प्रोविजन है और दूसरा नॉन न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में आ गया खाना वाना प्रोवाइड करना, ठीक है। नॉन न्यूट्रिशन मतलब खाने को छोड़ के और सप्लीमेंट्स प्रोवाइड करना, डिफरेंट सप्लीमेंट्स, ठीक है। अब देखो पहले न्यूट्रिशन प्रोविजन में देखते हैं। जो भी बेनिफिशियरी होगा रजिस्टर होगा यहाँ पर, मतलब SAG scheme में जो भी लड़की जो है रजिस्टर होगी उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करी जाएगी, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन। सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन कहने का मतलब एक तो गवर्नमेंट की डिफरेंट स्कीम्स के थ्रू न्यूट्रिशन तो ऑलरेडी आपको पता है स्कूल में मिलती है। आप किसी भी गवर्नमेंट स्कूल में चल जाएं, आंगनबाड़ी सेंटर में चल जाएं, तो वहां पर आंगनबाड़ी सेंटर तो छोटे के लिए हो गया, अगर बड़े की भी बात करें तो वहां पर भी आपने प्राइमरी स्कूल्स में देखा होगा कि उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड होती है। उस न्यूट्रिशन के सप्लीमेंट है, उसके साथ साथ अगर कोई SAG scheme में इनरोल है कोई वुमेन, उसको 600 कैलोरीज जो है वो मिलेंगी। ध्यान से सुनना, 600 कैलोरीज मिलेंगी, 18 से 20 ग्राम प्रोटीन की मिलेगी, चाहे चने वगैरह के फॉर्म में मिल जाता है, एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे 300 डेज के लिए इन अ ईयर, एक साल में 300 दिनों के लिए उनको। बाकी तो मिलता ही है, जैसे डिफरेंट स्कूल्स में आपको पता है खाना मिलता है, उसके साथ साथ जो SAG women girls होंगी उनको 600 कैलोरीज, 18 से 20 ग्राम प्रोटीन और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे 300 दिन, एक साल में 300 दिन के लिए, ठीक है। अब ये न्यूट्रिशन दो फॉर्म में मिल सकती है, या तो हॉट कुक्ड मील्स, आपको पता है खाना स्कूल में ही बन के हॉट कुक्ड मील्स के फॉर्म में ही वो एडिशनली प्रोवाइड किया जा सकता है। दूसरी यह कि in the form of take home ration, उनको घर के लिए राशन दिया जाएगा, मतलब 600 कैलोरीज के हिसाब से 18 से 20 ग्राम प्रोटीन और माइक्रो न्यूट्रिएंट के हिसाब से 300 दिन का जितना खाना बनता है उनका राशन वो उनको घर के लिए प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस तरह से भी न्यूट्रिशन का प्रोविजन है, ठीक है। ये तो हो गया न्यूट्रिशन मिलना। Then उसके बाद है नॉन न्यूट्रिशन प्रोविजन, मतलब इसको छोड़ के नॉन न्यूट्रिशन में क्या मिलेगा उनको, आयरन और फोलिक एसिड की सप्लीमेंटेशन, मतलब आयरन की टेबलेट्स मिलेंगी, फोलिक एसिड की टेबलेट मिलेंगी, ठीक है। तो यही कह रहा है कि IFA tablets जो हैं और उनको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी फूड फोर्टिफिकेशन। फूड फोर्टिफिकेशन होता है जब खाने में डिफरेंट सभी न्यूट्रिएंट्स जो है मिलाए जाएं, that is known है फूड फोर्टिफिकेशन, ठीक है। उनको ये बताया जाएगा कि सप्लीमेंटेशन का क्या एडवांटेज है, ये टेबलेट्स क्यों लेनी चाहिए, आयरन की टेबलेट्स क्यों लेनी चाहिए, ये सारी चीज़ों के बारे में वुमेन को बताया जाएगा, उनको आयरन और फोलिक एसिड की टेबलेट्स दी जाएंगी। आपने देखा होगा कि डिफरेंट आंगनवाड़ी सेंटर्स और डिफरेंट स्कूल्स में क्या होता है कि प्राइमरी हेल्थ केयर वाले आते हैं, ठीक है, डिफरेंट डॉक्टर्स आते हैं, वो कैंप लगाते हैं और कैंप के थ्रू बच्चों को वो वुमेन को वो टेबलेट्स प्रोवाइड करते हैं। प्लस आपने देखा होगा कि वुमेन को स्कूल्स में भी आपके आते हैं तो गर्ल्स को क्या होता है, एक अलग रूम में, सेपरेट रूम में जाके उनको एजुकेशन भी प्रोवाइड की जाती है एडोलसेंस के रिलेटेड, ठीक है। ये सारा इसी स्कीम में कवर किया जाता है। अब आयरन की और फोलिक एसिड की टेबलेट देना क्यों जरूरी है? देखो आजकल आपने सुना है कि गर्ल्स में जो प्रॉब्लम आ रही है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है अनीमिया की, ठीक है, मतलब आयरन की डेफिशिएंसी हो रही है उनकी बॉडी में, और ये एडोलसेंस से ही स्टार्ट होता है क्योंकि उनका मेंस्ट्रुएशन वाला प्रोसेस होता है, ब्लड लॉस की वजह से आयरन की कमी होती है उनकी बॉडी में, ठीक है। तो इस आयरन की कमी को दूर करने के लिए उनको आयरन और फोलिक एसिड की टेबलेट्स प्रोवाइड की जाती हैं। ये आ जाएगा नॉन न्यूट्रिशन प्रोविजन में और ये SAG के अंडर ही कवर है। प्लस उनको ये बेनिफिट भी बताए जाते हैं कि बेसिकली इनके बेनिफिट्स क्या हैं, आयरन की टेबलेट क्यों लेनी है, फोलिक एसिड की टेबलेट क्यों लेनी है, सप्लीमेंट्री डाइट की जरूरत क्यों है, एडवाइस भी दिया जाता है और प्लस वो प्रोवाइड भी किए जाते हैं। तो SAG में ये चीजें हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। I hope this is clear. उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज आपने देखा होगा, हेल्थ चेक अप कैंप्स लगते हैं स्कूल में, तो वो भी SAG के अंडर कवर है। एक जनरल हेल्थ चेकअप होगा एडोलसेंट गर्ल का at least once in 3 month. ये चीज याद कर लें, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि 3 महीने में एटलीस्ट एक बार, ज्यादा बार तो जितने मर्जी लगाओ, बट एटलीस्ट एक बार आपने एडोलसेंट गर्ल के लिए जनरल हेल्थ चेकअप, पर्टिकुलर नहीं जनरल, मतलब सभी, ताकि फुल बॉडी इस तरह का चेकअप हो ताकि गर्ल्स के देखा जा सके कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। I hope this is clear to you. ये सारी चीजें SAG में कवर हैं, ठीक है। अब देखो उसके साथ एक और चीज हम क्या क्या है यहाँ पर, न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन, ठीक है, NHE। अब NHE क्या है?
NHE में क्या होता है, न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन में ये हेल्प करता है enhancing the general health of beneficiary already cover, ठीक है, जो SAG women girls हैं, एडोलसेंट गर्ल हैं, उनकी जनरल हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए। Help to break the vicious intergeneration cycle of malnutrition का जो साइकिल है, माल न्यूट्रिशन है जो गर्ल्स में, ठीक है, अंडर न्यूट्रिशन आ गई या ओवर न्यूट्रिशन तो बहुत कम है बट अंडर न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा, उसको खत्म करना, ये इसका काम है। और ये कौन प्रोवाइड करता है, आंगनवाड़ी सेंटर, ध्यान से सुनो, anganwadi centre ICDS integrated child development scheme के तहत, and health beneficiary and resource person field trainers from NGOs community based organisation. देखो डिफरेंट NGOs के लोग, CBOs के लोग, ICDS, anganwadi centre, ये सारे मिलकर जो है गर्ल्स को एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं, प्लस न्यूट्रिशन प्रोवाइड की जाती है आंगनवाड़ी सेंटर्स में। उसके साथ नॉन न्यूट्रिशन में जैसे फॉलिक एसिड और आयरन की टेबलेट्स हैं वो भी प्रोवाइड की जाती हैं, ताकि मेंस्ट्रुएशन के पीरियड में जो उनका आयरन लॉस हो रहा है उसको जो है पूरा किया जा सके, ठीक है। I hope this is clear to you. उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज, किस किस के रिलेटेड बच्चों को जो है गर्ल्स को सलाह दी जाती है, ठीक है, वो किसके रिलेटेड है। देखो हेल्दी ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस को हमें करना है और जो मिथ्स होती हैं लड़कियों के उनको खत्म करना। फॉर एग्जांपल हाइजीन के रिलेटेड डिफरेंट मिथ्स हैं, ठीक है, during the time of menstruation hygiene के रिलेटेड उसको खत्म करना। तो अच्छी सैनिटेशन प्रैक्टिसेस उनको बताना, सेफ ड्रिंकिंग वाटर की हैबिट्स उनमें लाना, हेल्दी ईटिंग हैबिट्स उनको बताना, कुकिंग हैबिट्स, ठीक है, और पर्सनल हाइजीन को मेंटेन करना उनको सिखाना। These are few agendas of SAGs, ठीक है, स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल। देखो कहीं पर भी यहाँ पर पैसे देने का बात नहीं है, यहाँ पर क्या किया जा रहा है, उनको एक तो न्यूट्रिशन प्रोवाइड की जा रही है, प्लस उनको इन्फॉर्मेशन गाइडेंस प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन में एक दो चीजें कवर कर लेते हैं। एक तो किशोरी हेल्थ कार्ड है, वो क्या होता है हमें देखना है। देखो इस स्कीम का जो हमने पहले नाम देखा था, देखो ध्यान से देखो यहाँ पर, जब हमने इस स्कीम का एक पहले नाम देखा था जिसको इसने रिप्लेस करा था, वो क्या था स्कीम, वो एक तो स्कीम थी जिसको इसने रिप्लेस करा था, एक तो राजीव गांधी, एक था nutrition programme for adolescent girl, और दूसरा क्या था किशोरी शक्ति योजना, ठीक है। ये किशोरी शक्ति योजना से ही किशोरी हेल्थ कार्ड का नाम निकला है, ठीक है। अब ये किशोरी हेल्थ कार्ड में होता क्या है, किशोरी हेल्थ कार्ड को पहली बात तो इसको मेंटेन कौन करता है, मतलब संभाल के कौन रखता है, किसमें ये हेल्थ कार्ड मेंटेन किए जाते हैं, तो ये स्टेट्स द्वारा मेंटेन किए जाते हैं आंगनवाड़ी सेंटर्स में, डिफरेंट आंगनवाड़ी सेंटर्स में इसको मेंटेन किया जाता है। इसमें रिकॉर्ड होता है एडोलसेंट गर्ल का, एडोलसेंट गर्ल की हाइट कितनी है, वेट कितना है, बॉडी मास इंडेक्स कितना है, और बाकी सभी सर्विसेज, इन सब का रिकॉर्ड होता है। उसी रिकॉर्ड के बेसिस पर ही उनको जो है न्यूट्रिशन प्रोवाइड की जाती है कि उसमें किस चीज़ की कमी है, अंडर न्यूट्रिशन कितनी है, उसी बेसिस में उनको न्यूट्रिशन वगैरह प्रोवाइड की जाती है। तो किशोरी हेल्थ कार्ड इसके साथ रिलेटेड है, ये चीज़ याद रखना, SAG scheme में है, ठीक है। और इसमें ये डिटेल्स भी होती हैं कि अचीवमेंट या आउटकम क्या है अंडर the scheme, मतलब जो हम स्कीम SAG चला रहे हैं उसकी क्या आउटकम्स हैं, ये लिखा जाता है। देखो डिफरेंट सखीज होती है ना, आंगनवाड़ी में सखीज होती हैं, उनके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को भरा जाता है और साइन किया जाता है आंगनवाड़ी वर्कर द्वारा, ठीक है।
ये था किशोरी हेल्थ कार्ड। अब है किशोरी दिवस। देखो एक स्पेशल डे मनाया जाता है किशोरी दिवस के नाम पर, ठीक है। किशोरी दिवस डेट फिक्स नहीं है, फॉर एग्जांपल 7 फेब या 8 फेब, कोई डेट नहीं है ऐसी कि किशोरी दिवस कब मनाया जाता है। 3 महीने में एक बार तो मनाना कंपलसरी है, वंस इन 3 मंथ। तो 3 महीने में एक बार जो है एक स्पेशल डे मनाया जाता है जिसको हम बोलते हैं किशोरी दिवस। प्रोबेबली ये वही दिन होता है जिस दिन जनरल हेल्थ चेकअप होता है गर्ल का। मैंने आपको बोला था कि 3 महीने में एक बार at least general health checkup जो है SAG scheme के अंडर एडोलसेंट गर्ल का होना कंपलसरी है, ठीक है। एटलीस्ट वंस देखा था ना, ज़्यादा जितने, और वो जिस दिन वो हेल्थ चेकअप होता है उसी दिन को हम किशोरी डे जो है वो किशोरी दिवस के नाम से मनाते हैं, उसको डिक्लेयर कर दिया जाता है। कोई स्पेसिफिक डे नहीं है। अगर एग्जाम में बोले कि एक स्पेसिफिक डे होता है तो इसका कोई करेक्ट आंसर नहीं है, स्पेसिफिक डे नहीं होता है। एक डे जो है जिस दिन कैंप लगता है जनरली वो भी जनरली उसी दिन को किशोरी दिवस के रूप में मनाया जाता है, वंस इन 3 मंथ आपने याद रखना है, ठीक है। I hope this is clear to you. यही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो SAG scheme के बारे में हमें दिखे और हमने इसको कवर करा है, ठीक है। तो एक बार 2 मिनट लगा के इसको वापस रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, 50-50% शेयर है सेंटर स्टेट का, यूटीज में 100%, नॉर्थ ईस्टर्न में 90-10। 2010 में इंट्रोड्यूस हुई, रोल आउट हुई 2011 में। टारगेट ग्रुप 11 से 14 साल की लड़कियां हैं, ठीक है। इंप्लीमेंट कौन करता है? Minister of women and child development Smriti Irani, ठीक है, अभी जो मिनिस्टर है वहां पे। और आंगनवाड़ी, एग्जिस्टिंग आंगनवाड़ी सेंटर जो है अंडर ICDS, इसको जो है इंप्लीमेंट करें। ये फेस मैनर में चलती, पहले 205, 303, then अभी जो है सभी डिस्ट्रिक्ट जो है SAG के अंडर कवर है, ठीक है। पहले इसका नाम था Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girl या सबला स्कीम इसको कहते थे, और इसने nutrition programme for adolescent girl को रिप्लेस करा, किशोरी शक्ति योजना को भी इसने रिप्लेस करा है, ठीक है। और अब इसको मिशन पोषण जो है 2.0 उसके अंदर भी इंक्लूड कर लिया गया। इसका काम ऑब्जेक्टिव मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, हेल्थ रिलेटेड एजुकेशन प्रोवाइड करना, अवेयरनेस लाना, फोलिक एसिड, नॉन न्यूट्रिशन में फोलिक एसिड हो गया, आयरन की टेबलेट्स वगैरह प्रोवाइड करना, न्यूट्रिशन में उनको 600 कैलोरीज, 18 से 20 ग्राम प्रोटीन और कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करना 300 डेज के लिए। और दोनों फॉर्म में दे सकते हैं, या तो हम हॉट कुक्ड मील की फॉर्म में भी दे सकते हैं या उनके घर में राशन भी पहुंचाया जा सकता है। और एटलीस्ट एक बार 3 महीने में उनका जनरल चेकअप होना, और उसी दिन को हम किशोरी दिवस को भी डिक्लेयर कर देते हैं, ठीक है। और बाकी ये सारी चीज़ें भी हमने ऑलरेडी देख लिया। और किशोरी हेल्थ कार्ड जो है आंगनवाड़ी सेंटर्स में जो है मेंटेन करना, जो गर्ल्स का हाइट, बॉडी वेट, BMI वगैरह जिसमें रहता है और अदर सर्विसेज क्या प्रोवाइड की गई हैं, क्या अचीवमेंट है, वो सारा किशोरी हेल्थ कार्ड में मेंटेन होता है, ठीक है। I hope this is clear to you और लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर आपने पहली स्कीम नहीं कवर करी है वो भी कवर कर लो, और साथ में स्पेशलाइजेशन का पोर्शन और जो स्पेशलाइजेशन छोड़ के जो और पोर्शन भी है जो आपके सुपरवाइजर के सिलेबस में है वो ऑलमोस्ट सारा ही कवर किया हुआ है चैनल में। एक तो मैंने जनरल अवेयरनेस वाली प्लेलिस्ट ही बना दी हुई है स्पेशलाइजेशन करके, उसके साथ साथ कंप्यूटर और जो भी पोर्शन है जनरल इंग्लिश का, वो तो ऑलरेडी प्लेलिस्ट इसी नाम से बनी हुई है, कंप्यूटर जनरल इंग्लिश, वहां पर देखो। ये जो ऑलरेडी बाकी पोर्शन है जो पढ़ाया उसको साथ साथ कवर कर लो। बाकी जो स्पेशलाइजेशन जब हो जाएगा ना तो वो साथ साथ वो मैं वापस नहीं पढ़ाऊंगा जो ऑलरेडी पढ़ाया, और जो नहीं पढ़ाया हुआ वो मैं तब आपको कवर करवा दूँ। अभी मेरा प्राइम फोकस जो है आपको स्पेशलाइजेशन पढ़ाना ही है, ठीक है। और अगर आपको ये इनिशिएटिव हमारा पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें to others who are preparing for this exam. Telegram group का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको जरूर ज्वाइन करना। वहां पर आपको PDF वगैरह शेयर कर देंगे, प्लस कोई भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वहां पर शेयर करेंगे। कोई भी आपका सजेशन है कमेंट में ज़रूर करें, कमेंट से ही आपकी इन्वॉल्वमेंट दिखती है और हमें भी बूस्ट मिलता है कि हम भी आपके लिए कुछ काम करें, ठीक है। This is it for today, thank you so much for watching.